19 अक्टूबर को राची में होने वाले भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीसरे टेस्ट मैच के लिए दोनों टीम में राची पहुँचे एयरपोर्ट पर दोनों ही टीमों का जोरदार स्वागत किया गया हाला कि टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली और कुछ दिगज खिलाडी टीम के साथ नहीं पहुँचे जानकारी के अनुसार कप्तान विराट कोहली और अन्य खिलाडी दो दिनों के बीच राची पहुँचेंगे टीम के आगमन को लेकर बड़ी संख्या में क्रिकेट फैंस पहले से एरपोर्ट पर महजूद रहे प्रिशन सक विराट कोहली और अनुष्का का पोस्टर हाथ में लेकर इंतजार कर रहे थे लेकिन कोहली के ना आने से वो निराश दिखे राची पहुचे खिलाडियों में आर अश्विन, चेतेश्वर पोजारा, ईशान चर्मा और मायंक अगरवाल शामिल है क्रिकेट फैंस की उमीद विराट के साथ साथ रोहित शर्मा, जडेजा और अश्विन से भी है फैंस का कहना है कि रोहित भी शेतक जडे और जडेजा अश्विन अपनी बेहितर बॉलिंग से विकेट जड़के वहीं इंडिया साथ अफरीका मैच के लिए टिकेटों की विक्री जे सी ये कॉम्प्लेक्स में शुरू हो गई है टिकेट खरीदेने के लिए काफी संख्या में क्रिकेट फैंस टिकेट काउंटर पर पहुँचे और परिवार के लिए टिकेट खरीदी इधर मैच को लेकर करिकेट प्रिमी विराग धोनी के फैंस काफी उतसाहित हैं उनका कहना है कि वो धोनी की एक जलत पाने के लिए बेताब है माही की एक जलत पाने के लिए बेताब हो रहे हैं फैंस के लिए बुरी खबर यह है कि माही इस मैच में नहीं खेल रहे है बावजिद इसके किरकेट फैंस की बेता भी कम नहीं है बतादे कि राची में होने वाली टेस्ट मैच के लिए टिकटों के दाम धाई सो से दो हजार उपई तक रखे गए हैं राची से आशुतोष सिनहा की रिपोर्ट कि बाची से दो हो देट की रिए कि मैच में हो अभी एक रखे हैं लो बतादे खेट से दो हो एक रखे हैं